हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का फिर से welcome है और आज हम करेंगे चैप्टर टू का एक्सरसाइज नंबर 2.2। ठीक है, तो पिछली क्लास में हमने 2.1 कंप्लीट कर लिया था एक्सपोनेंट चैप्टर का और आज हम करेंगे 2.2। तो देखिए आपके सामने पहला क्वेश्चन क्या दिया है, सिंप्लीफाई the following. तो यहाँ पे जो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में चार पार्ट हैं ए बी सी डी, इसको हमें सिंप्लीफाई करना है। अब कैसे करना है, तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन जो है टू बाय सेवन की पावर है थ्री और वन बाय टू की पावर भी है थ्री, इसको हमें सॉल्व करना है। तो देखिए ऐसे क्वेश्चंस में हम क्या कर सकते हैं, देखिए सबसे आसान तरीका क्या है वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखो इसको हम कई अलग अलग तरीके से कर सकते हैं। तो एक सबसे आसान तरीका मैं बता रहा हूँ जो आपको शायद पसंद भी आएगा। टू बाय सेवन की पावर थ्री है तो इसका मतलब है हम टू बाय सेवन को तीन बार मल्टीप्लाई कर लेते हैं। ठीक है, क्यूब का मतलब यही होता है तीन बार मल्टीप्लाई करना सेम नंबर को, तो two by seven into two by seven into two by seven. ठीक है, अब यहाँ वन बाय टू जो है इसकी पावर क्यूब है, तो यहाँ पे इसको भी हम तीन बार मल्टीप्लाई कर लेते हैं, one by two into one by two into one by two. देखिए अब क्या होगा, ये वाला टू इससे कैंसिल हो जाएगा, ये न्यूमरेटर में है ये डिनोमिनेटर में है, वैसे ही ये वाला टू इससे कैंसिल हो जाएगा, ये वाला टू इससे कैंसिल हो जाएगा, केवल थ्री सेवन्स बच जाएंगे जो कि डिनोमिनेटर में है। तो अगले स्टेप में लिखेंगे one by seven into one by seven into one by seven, और इसको एक साथ भी लिख सकते हैं one upon seven into seven into seven. अब यहाँ सेवन को तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे यानी सेवन का क्यूब हो गया, और हमने क्यूब वाले जो एक्सरसाइज में देखा था वो चैप्टर जब हमने किया था, सेवन का क्यूब होता है 343, तो डायरेक्टली हम आंसर लिखेंगे 343। मैंने आपको पहले भी बोला है कम से कम वन से लेकर टेन तक के क्यूब याद रखना है आपको और वन से ट्वेंटी तक का स्क्वायर याद रखना है। तो अगर ये आपको याद है तो देखिए आपका टाइम बच जाएगा, फटाक से आप यहाँ पे आंसर लिख सकते हैं। तो ये है इसका आंसर। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, फोर बाय फाइव और इसकी पावर है four and five by four इसकी पावर है टू। अब देखो इसको हम कैसे करेंगे, वैसे देखो मैं इसको करने के आपको दो मेथड बताता हूँ। एक तो आप ऐसे कर लो, फोर बाय फाइव को चार बार मल्टीप्लाई करो, four by five into four by five into four by five into four by five. ठीक है, अब इसके बाद फाइव बाय फोर को दो बार मल्टीप्लाई करो क्योंकि ये स्क्वायर है, five by four into five by four. ठीक है, अब क्या होगा, दो फोर जो है वो इससे कैंसिल हो जाएंगे और दो फाइव इससे कैंसिल हो जाएंगे, तो क्या बचा आपके पास, ये बचा केवल four by five into four by five, और फोर फोर जा होता है सिक्सटीन और फाइव फाइव जा होता है ट्वेंटी फाइव। तो इस तरीके से आपका आंसर आ गया। एक तो ये तरीका है, ठीक है, इसको हम एक और तरीके से कर सकते हैं।
दूसरा तरीके में हम क्या करेंगे, देखो पहले जो है फोर बाय फाइव को तो ऐसे ही लिखेंगे, इसकी पावर है फोर, और जो फाइव बाय फोर है इसको हम चेंज कर देंगे डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर से, न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर से, यानी फाइव बाय फोर को हम लिखेंगे फोर बाय फाइव। तो जब भी हम ऐसा करते हैं एक्सपोनेंट के केस में डिनोमिनेटर बन जाता है न्यूमरेटर और न्यूमरेटर बन जाता है डिनोमिनेटर, तो जो भी इसकी पावर है वो नेगेटिव में कन्वर्ट हो जाती है। तो ये पावर यहाँ टू है, इसकी पावर हो जाएगी यहाँ पे माइनस टू, ठीक है। अब देखो यहाँ ब्रैकेट के अंदर फोर बाय फाइव है, यहाँ भी ब्रैकेट के अंदर फोर बाय फाइव है, यानी बेस सेम है और पावर अलग है, तो मल्टीप्लाई में पावर क्या होती है, ऐड हो जाती है। तो फोर बाय फाइव हम लिख लेंगे कॉमन और पावर ऐड हो जाएगी फोर प्लस माइनस टू, ठीक है, ब्रैकेट लगा के माइनस टू। तो अब ये क्या हो जाएगा फोर बाय फाइव, देखो प्लस और माइनस माइनस ही होता है, तो ये बन जाएगा फोर माइनस टू और सिंपली बन जाएगा फोर अपॉन फाइव की power two, four minus two तो टू ही होता है। अब यहाँ पे यहाँ फोर का स्क्वायर करना है, यहाँ फाइव का स्क्वायर, तो सिंपली फोर का स्क्वायर हो गया सिक्सटीन, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। तो देखिए ये इस तरीके से भी कर सकते हैं और जो मैंने पहले जो तरीका बताया उससे भी कर सकते हैं, तो जो आपको इजी लगे उससे आप कर सकते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है minus five cube divided by minus one upon five square, इसको हमें सिंप्लीफाई करना है। तो देखो जब भी इस तरीके के क्वेश्चन आए तो ये जो डिवाइड वाला सिंबल है ना, पहले हम इसको कन्वर्ट करते हैं मल्टीप्लाई में, वो ज्यादा इजी होता है सॉल्व करना है एज कंपेयर टू डिवाइड। तो यहाँ पे डिवाइड की जगह हम लिखेंगे मल्टीप्लाई। तो जब भी डिवाइड को चेंज करते हैं आप मल्टीप्लाई में, तो ये वाला जो रैशनल नंबर है ये चेंज हो जाएगा, न्यूमरेटर चले जाएगा डिनोमिनेटर में और डिनोमिनेटर चला जाएगा न्यूमरेटर में, तो ये बन जाएगा फाइव अपॉन वन, ये माइनस ऐसे ही रहेगा, फिर ये स्क्वायर, ठीक है। तो ये इस तरीके से ये क्वेश्चन बन जाएगा। अब देखो क्योंकि डिनोमिनेटर में वन होता है तो उसको आप लिखेंगे नहीं तो भी चल जाएगा, तो इसको अगर हम हटा दें तो अब क्या बन गया, minus five cube and minus five square. तो ओवरऑल क्या हो जाएगा, बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी मल्टीप्लाई में, तो माइनस फाइव और इसकी पावर क्या हो जाएगी थ्री प्लस टू हो गया फाइव, यानी फाइव को आप मल्टीप्लाई करेंगे फाइव टाइम्स, तो minus five into minus five into minus five into minus five into minus five, इसको पांच बार मल्टीप्लाई करेंगे। अब यहाँ पे दो दो का आप पेयर बना लो, पहले ये दो को मल्टीप्लाई करेंगे, फिर ये दो को, और फिर मैं लास्ट में इसको करेंगे, ठीक है। तो देखो minus five into minus five ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा प्लस ट्वेंटी फाइव।
ठीक है। फिर उसके बाद minus five into minus five ये भी बन जाएगा प्लस ट्वेंटी फाइव, और लास्ट में बच गया है माइनस फाइव, इसको अभी रहने देंगे, इसको हम बाद में करेंगे मल्टीप्लाई। अब फिर ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव को मल्टीप्लाई कर देंगे तो twenty five into twenty five होता है सिक्स ट्वेंटी फाइव, ठीक है, ये ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर होता है, और इंटू माइनस फाइव यहाँ रहने देते हैं। अब सिक्स ट्वेंटी फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस फाइव से तो इसका आंसर आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे देखो नेगेटिव नेगेटिव तो पॉजिटिव बन गया था दोनों, लेकिन अब ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है, नेगेटिव और पॉजिटिव का मल्टीप्लीकेशन हमेशा नेगेटिव रहता है, तो आंसर में माइनस होगा और इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से आंसर आ जाएगा थ्री वन टू फाइव। तो ये है हमारा आंसर। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है three by four power three and three by four power minus three, इनको मल्टीप्लाई करना है। तो देखिए बेस तो सेम है, पावर अलग है, तो सिंपली पावर ऐड हो जाएगी because ये मल्टीप्लाई है बीच में, तो एक्सपोनेंट का यहाँ रूल लग जाएगा। तो थ्री बाय फोर की पावर थ्री प्लस फिर ब्रैकेट में माइनस फाइव। अब इसको सॉल्व करते हैं आगे, तो थ्री बाय फोर और इसकी पावर प्लस और माइनस माइनस हो जाएगा, तो थ्री माइनस फाइव। अब थ्री माइनस फाइव होता है माइनस टू, तो अगले स्टेप में लिख लेंगे थ्री बाय फोर और इसकी पावर हो गई माइनस टू, ठीक है। अब देखिए इसको हम क्या करेंगे, थ्री बाय फोर को हम चेंज कर देंगे फोर बाय थ्री से, तो ये जो पावर माइनस टू ये बन जाएगी पावर प्लस टू। तो थ्री बाय फोर की जगह हमने लिखा फोर बाय थ्री। तो जब भी हम न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को इंटरचेंज करते हैं तो जो भी पावर है उसका साइन चेंज हो जाता है। यदि वो माइनस है तो पावर प्लस हो जाएगा वो वाला, और अगर प्लस है तो वो बन जाएगा माइनस। तो ये माइनस टू बन जाएगा प्लस टू। अब प्लस टू का मतलब हो गया स्क्वायर, यानी अब इन दोनों का स्क्वायर करना है। फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन और थ्री का स्क्वायर होता है नाइन, तो फाइनल आंसर हो गया सिक्सटीन बाय नाइन। अब ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। यहाँ पे लिखा express in form of exponents. तो यहाँ पे देखिए जो क्वेश्चन दिया है इसको हम एक्सपोनेंट के फॉर्म में एक्सप्रेस करना है। एक्सपोनेंट मतलब पावर के फॉर्म में, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, पहला जो दिया है a is equal to, a जो दिया है sorry minus twenty five upon forty nine, ठीक है। अब इसको एक्सपोनेंट के फॉर्म में करने के लिए या तो आप करो प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड, और यहाँ पे प्राइम फैक्टराइजेशन की जरूरत पड़ेगी नहीं, क्योंकि यदि आपने चैप्टर वन अच्छे से पढ़ा है तो आपको पता होगा 25 किसका स्क्वायर होता है, 25 होता है 5 का स्क्वायर, तो यहाँ हम लिखेंगे 5 का स्क्वायर, और 49 होता है 7 का स्क्वायर, तो इसके नीचे लिखेंगे 7 स्क्वायर, और इसको हम एक साथ लिखेंगे तो 5 बाय सेवन होल स्क्वायर ऐसे लिखेंगे, और माइनस साइन बाहर रहेगा। तो इस तरीके से जो इसका आंसर हो गया five by seven whole square, ठीक है। तो इसी तरीके से बाकी क्वेश्चंस को भी आपको करना है। यदि आपको स्क्वायर्स याद हैं, क्यूब्स याद हैं, तो ये आपको फटाफट जो है इसके आंसर्स बन जाएंगे, ठीक है। चलिए अगला करते हैं।
अगला है 27 अपॉन वन ट्वेंटी फाइव। अब देखो 27 जो होता है वो 3 का क्यूब होता है और 125 होता है 5 का क्यूब, सॉरी ये क्यूब है 5 का क्यूब। तो अब इसको एक साथ एक ही ब्रैकेट में अगर हम लिखें तो ये नंबर बन जाएगा थ्री अपॉन फाइव का होल क्यूब। तो ये इसका आंसर हो गया। अब अगला देखिए, यहां दिया है seven twenty nine upon sixty four. तो 729 किसका क्यूब होता है? देखिए स्क्वायर वाला तो नहीं होता है कोई भी ये नंबर, ये क्यूब वाला ही नंबर है, ठीक है। तो ये जो है 729 9 का क्यूब होता है और 64 जो है वो 4 का क्यूब होता है। देखिए यहाँ सारे क्यूब्स का जो आपको यूज करना है, इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ 1 से 10 तक के सारे क्यूब्स याद रख लो और 1 से 20 तक के सारे स्क्वायर आप याद कर लो। हर जगह आपको ये जरूरत पड़ेगा, ना केवल एट्थ में, इसके हायर क्लासेस में भी जाएंगे ना तो हर जगह आपको इसकी जरूरत पड़ेगी। तो चलिए अब इसको एक साथ लिख लेंगे, तो नाइन बाय फोर का होल क्यूब। तो ये अब देखिए यहाँ जो हमने आंसर लिखा है नाइन बाय फोर, इसको हम फर्दर और सिंप्लीफाई कर सकते हैं, ठीक है। इसको क्या किया जा सकता है मैं आपको बताता हूं। देखिए 9 जो होता है वो 3 का स्क्वायर होता है और जो 4 होता है वो 2 का स्क्वायर होता है। तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, 9 की जगह लिखा 3 स्क्वायर और 4 की जगह लिखा 2 स्क्वायर और इनकी पावर है 3, ठीक है। अब फर्दर हम क्या करेंगे, थ्री बाई टू को एक साथ लिख लेते हैं, थ्री बाई टू इसकी पावर लिख लेते हैं 2 और इसके बाहर एक और ब्रैकेट है जिसकी पावर है 3, ठीक है। अब ये वो वाला फॉर्म आ गया पावर ऑफ पावर वाला। जब भी पावर ऑफ पावर वाला फॉर्म आता है तो ये दोनों पावर आपस में मल्टीप्लाई होते हैं, तो थ्री टू जा हो जाएगा 6। तो ये फाइनल आंसर होगा थ्री बाई टू, ये नंबर तो हमारा सेम है बट जो पावर है अब वो हो जाएगा 6, ठीक है। आप इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं और इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, ठीक है, लेकिन ज्यादा सिंप्लीफाइड फॉर्म यही होगा थ्री बाई टू की पावर 6। देखिए अब अगला क्वेश्चन है थर्ड क्वेश्चन। देखिए इसमें क्या करना है, हमको प्रूफ करना है। ये देखो एक इक्वेशन दिया हुआ है, इसको प्रूफ करना है, इसको सॉल्व करने पे ये जीरो आएगा। अब कैसे प्रूफ करेंगे, तो इसको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। तो देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पहले हम लिखेंगे फाइव बाय सेवन इसकी पावर सेवन, पहला टर्म तो ऐसे लिखेंगे। अब जो दूसरा टर्म है देखो यहाँ फाइव बाय सेवन है, इसको हम चेंज कर देंगे, इसका न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर इंटरचेंज करेंगे तो सेवन बाय फाइव है, इसको हम लिखेंगे फाइव बाय सेवन और इसकी पावर जो है अब बन जाएगा माइनस सेवन।
अब फिर उसके बाद माइनस थ्री बाय नाइनटीन लिखेंगे, ये स्क्वायर हो गया। उसके बाद यहाँ नाइनटीन बाय थ्री है तो इसका हम चेंज कर देंगे न्यूमरेटर डिनोमिनेटर, तो ये फिर बन जाएगा थ्री बाय नाइनटीन और जो पावर थी इसकी बन जाएगी माइनस टू, ठीक है। अब देखो क्या होगा, five by seven, five by seven base same है तो पावर हो जाएगी ऐड। अब क्योंकि यहाँ पे एक प्लस है और नेगेटिव में है तो ये हो जाएगा सेवन माइनस सेवन, फिर minus thirteen by nine, sorry thirteen नहीं, नाइन बाय नाइनटीन और इसकी पावर हो जाएगी टू माइनस टू, ठीक है। दोनों पावर माइनस होगी। देखिए यहाँ एक्चुअली मल्टीप्लाई में ऐड होता है ना, लेकिन मैं डायरेक्टली कर रहा हूं क्योंकि एक पॉजिटिव नंबर है और नेगेटिव नंबर है। पॉजिटिव और नेगेटिव नंबर को जब प्लस करते हैं तो एक्चुअली वो सब्ट्रैक्ट ही होता है, ठीक है। इसलिए मैंने एक स्टेप आपको जल्दी कर लिया वो वाला, आप मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा। अब सेवन माइनस सेवन करेंगे तो ये हो जाएगा जीरो, तो फाइव बाय सेवन, ठीक है, इसकी पावर हो गई जीरो। फिर माइनस यहाँ भी थ्री बाय नाइनटीन, इसकी पावर भी हो जाएगा जीरो। और किसी भी नंबर का पावर यदि जीरो होता है तो उसकी वैल्यू होती वन, फिर इसकी भी वैल्यू हो जाएगी वन, यानी हमें मिलेगा one minus one which is equal to zero. ये प्रूफ हो गया, ये जीरो हमें लाना था तो सॉल्व करके हम इसको जीरो ले आए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमें ये प्रूफ करना है कि ये जो एल एच एस साइड है और आर एच एस साइड के इक्वल आएगा, तो इसे हमें प्रूफ करना है। तो यहाँ हमको दिया p by Q की पावर m, फिर p by Q की पावर m, फिर q by P की पावर m, ठीक है। हमें इसको एल एच एस को इस आर एच एस के बराबर बनाना है, तो हम क्या करेंगे, ये लेफ्ट हैंड साइड लेके चलेंगे और इसके बराबर लेके आएंगे। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, जो p by Q है इसको चेंज कर देंगे q by P में, तो पावर उसकी नेगेटिव में आ जाएगी। तो अब इसको हम लिखेंगे q by P और अब इसकी पावर हो गई माइनस एम। फिर उसके बाद यहाँ p by Q को भी चेंज कर देंगे, यहाँ लिखेंगे q by P, ठीक है, तो ये भी पावर हो जाएगा माइनस एम। अब आप पूछेंगे कि भाई हम इसको चेंज क्यों कर रहे हैं, इसको इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे देखो q by P के फॉर्म में हमें मिल रहा है, तो सारे p by Q को q by P में कन्वर्ट करना है। ये देखो q by P पहले से है तो इसको हमें कन्वर्ट नहीं करना है, इसको ऐसे ही लिखेंगे q upon P और पावर हो जाएगी m, ठीक है। तो अभी हमें इसी को सॉल्व करना है। अब देखो क्या हो गया, q by P, q by P, q by P, base सबका सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी। तो हम क्या लिखेंगे q upon P और जो इसकी पावर हो जाएगी minus two minus M and plus M. जितने भी पावर है सबको हमें प्लस करना है। अब क्योंकि ये तो ऑलरेडी नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है, तो जैसे इंटीजर को हम सॉल्व करते हैं वैसे यहाँ पावर को भी करना पड़ेगा। तो q by P और इसकी जो पावर हो जाएगी माइनस एम और माइनस एम, ये बन के हो जाएगा माइनस टू, या ऐसे भी कर सकते हैं माइनस एम प्लस एम, ये कैंसिल हो गया, ठीक है, तो केवल बचेगा ये माइनस एम, तो यहाँ आ जाएगा पावर इसका माइनस एम। तो यही लाना था हमको आर एच एस में, ये आ गया हमारा, तो ये भी हो गया प्रूफ।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन तो बहुत ही इजी है। यहाँ पे क्या लिखा है, 25 अपॉन सिक्सटीन की पावर माइनस फोर और यहाँ पे लिखा है सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव की पावर फोर। तो सिंपली आप पहले एलएचएस को ले लो और इसका न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर सिंपली इंटरचेंज कर दो। तो अगले स्टेप में केवल आप एलएचएस को लेंगे और लिखेंगे सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव। तो जैसे ही आप इसका चेंज करेंगे न्यूमरेटर डिनोमिनेटर, इसका पावर हो जाएगा प्लस फोर। तो हेंस ये हो गया प्रूफ। ये एक ही स्टेप में आएगा, इसमें तो ज्यादा कुछ करना नहीं है, तो इसमें बस इतना ही आपको करना है। देखिए अगला जो क्वेश्चन है वो ट्रू एंड फॉल्स वाला क्वेश्चन आपको बताना है कि ये जो स्टेटमेंट यहाँ लिखे हुए हैं क्या ये ट्रू है या फॉल्स है। पहला आप देखेंगे माइनस फाइव अपॉन फोर की पावर है सिक्सटी फाइव और इसकी इक्वल टू है माइनस फाइव की पावर सिक्सटी फाइव एंड फोर की पावर सिक्सटी फाइव। तो ये ट्रू है, ये करेक्ट है स्टेटमेंट। क्यों ट्रू है? देखो क्योंकि ये नेगेटिव नंबर है और नेगेटिव नंबर का पावर यहाँ सिक्सटी फाइव है। सिक्सटी फाइव एक ऑड नंबर है। जब भी किसी नेगेटिव नंबर का पावर ऑड नंबर होगा आंसर हमेशा नेगेटिव में आएगा। तो नेगेटिव में आ गया, ये तो सही है, और इनकी पावर तो वही होगी क्योंकि ये कॉमन पावर है यहाँ पे फाइव अपॉन फोर की सिक्सटी फाइव, तो इसको अलग अलग करके ऐसे लिख सकते हैं। तो ये हमारा पहला जो है करेक्ट है। अगले केस में आ जाएंगे minus thirty two upon nineteen की पावर वन फिफ्टी है। तो यहाँ पे जब हम इसको सेपरेट करें न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को, पावर तो वही रहेगी वन फिफ्टी, बट यहाँ का माइनस साइन हट गया। क्यों हट गया? क्योंकि ये इवन नंबर है, वन फिफ्टी एक इवन नंबर है, तो इसलिए यहाँ माइनस नहीं आएगा। तो ये भी हमारा सही है, ये भी ट्रू है स्टेटमेंट। अगले स्टेटमेंट में आए 25 ट्वेंटी फाइव इंटू थ्री और ब्रैकेट में है पावर फाइव, तो यहाँ लिखा है 25 इंटू थ्री की पावर फाइव। तो यहाँ पे देखो केवल थ्री के ऊपर पावर फाइव है, 25 के ऊपर पावर फाइव नहीं है, तो ये गलत स्टेटमेंट है क्योंकि यहाँ जब ब्रैकेट हमने लगाया है तो इसका ये मतलब है कि ये जो पावर फाइव है 25 का भी है और थ्री का भी है, तो यहाँ भी 25 में पावर फाइव आना था बट यहाँ नहीं लिखा है, तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट हमारा हो गया फॉल्स। ठीक है, अब नेक्स्ट स्टेटमेंट देखो 27 अपॉन सिक्सटीन की पावर माइनस फिफ्टीन है और यहाँ पे हो गया 27 प्लस फिफ्टीन, सिक्सटीन प्लस फिफ्टीन। यहाँ देखो पावर माइनस फिफ्टीन में और यहाँ प्लस फिफ्टीन लिखा, तो ये गलत है। आप माइनस को प्लस में कन्वर्ट तभी कर सकते हैं जब इसका डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर इंटरचेंज हो जाए। अगर 16 ऊपर होता और 27 नीचे होता तब ये जो है सही होता है स्टेटमेंट, लेकिन 27 ऊपर है 16 नीचे है तो पावर इसकी होनी चाहिए माइनस फिफ्टीन, इसलिए ये स्टेटमेंट भी होगा गलत।